भारत ने अंतरिक्ष के क्षेत्र में एक और सफलता दर्ज की है. चेन्नई के एक स्टार्टअप अग्निकुल कॉसमॉस के द्वारा बनाए गए अग्निबान रॉकेट की कल यानी 30 मई को सफलतापूर्वक लॉन्चिंग की गई. ये लॉन्चिंग ISRO के श्रीहरिकोटा में बने पहले निजी लॉन्च पैड के द्वारा की गई है. लॉन्चिंग के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बधाई दी है. इसे भारत के लिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में एक ऐतिहासिक सफलता के रूप में देखा जा रहा है. इसके बारे में बात करेंगे, उससे पहले आइए जानते हैं स्टार्टअप अग्निकुल के बारे में और साथ ही इसके द्वारा बनाए गए अग्निबाण रॉकेट के बारे में भी जानेंगे. अग्निकुल कॉस्मोस प्राइवेट लिमिटेड एक एरोस्पेस स्टार्टअप है जिसका हेडक्वार्टर आईआईटी मद्रास में है. इसकी स्थापना श्रीनाथ रविचंद्रन और मोइन एसपीएम ने महज तीन करोड़ रुपए के साथ की थी. कंपनी के फाउंडेशन में चार लोगों का नाम आता है. दो की बात हमने पहले ही कर ली है, श्रीनाथ रविचंद्रन और मोइन एसपीएम. दो अन्य हैं, सत्यनारायण चक्रवर्ती और जनार्दन राजू. लेकिन कंपनी के मेन फाउंडर श्रीनाथ रविचंद्रन ही हैं. बात कर लेते हैं श्रीनाथ रविचंद्रन की. रविचंद्रन ने चेन्नई के कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग गुंडी से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन किया है. बाद में इन्होंने अमेरिका की कोलंबिया यूनिवर्सिटी से फाइनेंशियल इंजीनियरिंग में मास्टर डिग्री हासिल की. इसके साथ ही यूनिवर्सिटी ऑफ इलिनॉय से एरोस्पेस इंजीनियरिंग में भी इन्होंने मास्टर्स किया है. इनका इंजीनियरिंग, फाइनेंस और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के क्षेत्र में काम करने का एक लंबा अनुभव रहा है. पहले ट्रेडिंग करते थे ये, बाद में एरोस्पेस इंजीनियर बन गए. बात करते हैं अग्निबाण की. ये दुनिया का पहला single piece 3D printed engine का उपयोग करने वाला रॉकेट है. इसे स्वदेशी रूप से डिजाइन किया गया है और इसे यहीं बनाया गया है, यानी भारत में. हालांकि कंपनी ने कुछ दिन पहले ही अपने पहले रॉकेट के टेस्ट फ्लाइट को लॉन्च से कुछ सेकंड पहले ही रद्द कर दिया था. पिछले तीन महीनों में चार बार लॉन्चिंग रद्द हुई थी, पांचवी बार में ये बड़ी सफलता हासिल हुई है. अब सवाल है कि इस ऐतिहासिक क्षण को ऐतिहासिक बोला क्यों जा रहा है. दरअसल ISRO ने पहली बार सेमी क्रायोजेनिक इंजन वाले रॉकेट को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है. ऐसे इंजन में ईंधन के रूप में तरल और गैस के मिश्रण का इस्तेमाल किया जाता है. रॉकेट लॉन्चिंग के बाद अंतरिक्ष संघ के महानिदेशक ए के भट्ट ने कहा, अग्निकुल ने आज जो हासिल किया है वो उन्नीस में थुम्बा लॉन्च स्टेशन से भारत द्वारा अपने पहले रॉकेट के लॉन्च के बाद से एक ऐतिहासिक उपलब्धि से कम नहीं है. यह भारत के फलते निजी अंतरिक्ष उद्योग के लिए एक बहुत बड़ा उत्साहवर्धन और गर्व का क्षण है और यह भविष्य में हमारे लिए क्या रखता है इसका इसकी सिर्फ एक झलक है. हमारी हार्दिक बधाई इस पूरे अभियान के पीछे की टीम को और उनके भविष्य के प्रयासों के लिए शुभकामनाएं. उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा. इसी तरह के और भी कंटेंट के लिए बने रहिए Shabd Sanchi के साथ. फिलहाल के लिए इतना ही. बहुत बहुत धन्यवाद.